साथियों, हमारे देश में पहली इंटर स्टेट नेचरल गैस पाइपलाइन 1987 में कमिशन हुई थी, पहली पाइपलाइन 1987 में कमिशन हुई थी, इसके बात, 2014 तक, याने 27 साल, 27 एर्स में भारत में 15,000 किलोमेटर नेचरल गैस पाइपलाइन बनी, आज देश भर में पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिन, 16,000 किलोमेटर से ज़्यादा नई गैस पाइपलाइन पर काम चल रहा है, ये काम अगले 4-6 साल में पूरा होने वाला है, अब कल्पना कर सकते हैं, जितना काम 27 वर्सों में हुआ, हम उससे ज़्यादा काम उसके आधे समय में करने का लक्ष लेकर चल रहे हैं, साथियों, इसी तर एक और उदारन है, CNG स्टेशन का, हमारे देश में पहला CNG स्टेशन 1992 के आस्पाश शुरू हुआ था, साल 2014 तक, 22 साल में हमारे देश में CNG स्टेशनों की संख्या 900 से ज़्यादा नहीं थी, जबकि पिछले 6 वर्षों में, 1500 के करीम नए CNG स्टेशन शुरू हुए हैं, अब सरकार इस लक्ष पर काम कर रही हैं कि देश बर में CNG स्टेशनों की संख्या को, दस हजार तक पहुँचाया जाए, अभी जो ये पाइपलाइन कमिशन हुई हैं, ये भी केरला और करनाटगा के अनेख शहरों में, 700 CNG स्टेशन खुलने में मदद करेगी, साथियों, एक और दिल्चस्प आंकडा है, PNG करेक्शन का, रसोई में पाइप से जो गैस पहुँचाई जाती हैं, उसका, 2014 तक हमारे देश में सिर्फ 25 लाग PNG कनेक्शन थे, मतलब की घरों में पाइप लाइन से गैस 25 लाग, आज देश में 72 लाग से जादा घरों की रसोई में पाइप से गैस पहुँच लई है, कोची मैंगलूरू पाइप लाइन से 21 लाग और नए लोग PNG सुविधा का लाब ले पाएंगे, भाई और भेनों, लंबे समय तक भारत में LPG कवरेज की स्थिती क्या रही, यह हम सभी जानते हैं, साल 2014 तक जहाँ 14 करोड LPG कनेक्शन देशबर में थे, वही बिते 6 सालों में इतने ही नए कनेक्शन और दिये गए हैं, उजवला योजना जैसी स्किम से, देश के 8 करोड से जादा गरीब परिवारों के घर, कुकिंग गैस तो पहुँची हैं, साथी इस से LPG से जुड़ा इंफरस्ट्रेक्टर भी देश में मजबूत हुआ है, साथियों, एक बड़ी वज़े रही ही कि कोरोना काल में देश में रसोई गैस की किल्लत कभी नहीं हुई, गरीब से गरीब को हम उस मुश्किल समय में करीब बारा करोर मुप्त सिलिंडर उपलब्द करा पाए हुई, साथियों, सरकार के इन प्रयासों का इतनी तेजी से किये जा रहे कारियों का एक और प्रभाव हुआ है, इसकी चर्चा उतनी हो नहीं पाती, याद करिये, हमारे हाँ कैरोसीन को लेकर कितनी लंबी लंबी लाइने लगा करती थी, राच सरकारे भारत सरकार को चीठिया लिखती थी केरोसिन का कोटा बढ़ाने के लिए केरोसिन की डिलीवरी के लिए केंदर और राच के बीच में हमेशा तनाव रहता था आज जब रसोई के लिए गैस आसानी से मिल रही है रसोई तक गैस आसानी से पहुँच रही है तो कैरोसीन की किल्लद भी कम हुई है आज देश के कई राज्य और केंदर सासित प्रदेश खुद को कैरोसीन मुक्त राज्य गोशित कर चुके है